हेलो फ्रेंज विल्कम विल्कम तो मैं चैनल इमोशनल इंपल्स स्टूडेंट्स आज हम लोग बात करने चाहरे हैं एक बहुत ही ज्यादा इंटरिस्टिंग टॉपिक्स जिसका नाम है एविदेंस देट आर ने कैन बी जेनेटिकल मेटेरियल means हम सबी को पता है DNA जो होता है वो जेनेटिकल मेटेरियल को कैरी कर सकता है लेकिन उसके शाथ आर ने भी जेनेटिकल मेटेरियल को कैरी कर सकता है हम लोग जानते थे आर ने जो होता है वो प्रोटिन सिंथिस करता है लेकिन उसके शाथ RNA जेनिटिकल मेटियरियल को भी कैरी कर सकता है सो आज का क्लास सुरू करने से पहले एक बहुत ही दिल से रिक्वेस्ट आप लोगा प्लीज इस क्लास को फुल वाच करना अंपिल अंपिल एंड अप दिस क्लास वाच दिस वीडियो प्लीज आज के क्लास में हम लोग ऐसा कुछ एक्सपेरिमेंट के बार में जानने जा रहे हैं जिसके साथ हम लोग को यह पता चल जाएगा DNA के साथ RNA जो होता है वो भी जेनिटिकल मेटियरियल को कैरी कर सकता है ओके सो दो साइनिटिस्ट मिलके टोबा को मुझाएग वाईरिस के अंदर से कुछ ऐसा निकलीग एसड़ को इस्ट्रेप्ट कियी थे उसकी पुठीपन करके ऐसा एक पहुत ही आसान तरीके से एक एक एक्सपेरिमेंट किया था जैसे हम लोग को यह मालम चल गया कि RNA जो होता है वो भी जिनेटिकल मिटेरियल को carry कर सकता है तो चलिए हम लोग सुर करते हैं देखो तो यहाँ पर मैं कुछ बोला हूँ साइनिटिस्ट और कुछ एक्सपिरिमेंट के बारे में At the University of California They conducted one experiment on TOA को मुझे एक वाइरस पता होगा वाइरस क्या होता है वाइरस होता है one type of organism on non-living things But until they are apart from the living body जब तो वो living body के बाहर रहता है तब तो वो होता है living body से बहुत दूर मतलब जब तो living body से बाहर होता है तब उसके अंदर कोई भी life नहीं होता लेकिन जब living body के अंदर आजाता है तो इसके अंदर लाइब हो जाता है तो टूबा को मुझे एक virus वैसे एक virus होता है जो स्रेफ और स्रेफ टूबा को plant को अटक करता है ठीक है तो उसका हो च्यासरे हो भता है पर बीक है जज़े पाईब हो आपर इो याप खाता है प्राइल झाल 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 फर्स्ट एफिक्टिट लीप को इस्टर्ट किया गया लग किया गया उसको क्राश्ट किया गया उसका सेंट्रिफ्यूज किया गया करने के बाद नंबर सी में देखो सेल का जो डेबृष है उसको फस्ट इंजट किया गया जब सेल का डेबृष को इंजट किया गया पत्ता जो था वो सूख गया मतलब निकली के सिट के अंदर ऐसे कुछ ने कुछ पाट था जो तो टीमब वायरस को जो वीरोलिनसी पावर है तो क्रियेट देट वाकू मुझे एक कैपसिटी वो उसको करी करता था तो देखो यहांपर डीन भी नहीं है तो डीन तो नहीं कर गया सकता क्या क्या था प्रोटीन था और आरेने था तो प्रोटीन और आरेने के अंदर हम लोग को मालूम चल गया है प्रोटीन कुछ नहीं करता क्योंकि हम लोगे एक्सपिरेंट करके देख चुकिया है लेकिन आरेने जब इंजेक्ट किया था वैसे हो गया मतलब टीम भी एफिक्टिट हो गया तो बोल सकते है आरेने उसको जो वीरोलिनसी पावर था यहांपर वीरोल एफिक्टिन और रोटीन कुछ नहीं करता आरेन जो यह बुर्टिन आहीं पर प्रोटीन के कुछ फ़ंक्शन नहीं रहनुह ऐँडियों के लिस गर्ने में आरेने का वंक्शन है ठीक है। So, when these two substances are mixed together, they reconstituted TMV-R virus particles. Those particles are capable of causing an infection. Jab RNA and protein दोनों को मिला की इन्फेस किया गया, infection दिया गया, तब फेसी डिजिस क्रेट हो गया. लिकिन खुद प्रोटीन का कुछ ऐसे कुछ प्रोटीन का कुछ ऐसे कुछ प्रोटीन नहीं है कि वो डिजिस को क्रेट करें. RNA का कपसीटी होता है टू क्रेट डिजिस. So, students, यह था आज का हम लोग का क्लस. Hopefully, you understood very well. If it is, then please like my channel, subscribe my channel first, and please मेरे साथ देना, मेरे साथ रहना. और अगर कुछ प्रॉब्लम है, कुछ टॉपिक्स में, या फिर इसी भी टॉपिक्स में कुछ समझने के लिए प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ समझना चाहिए तुम लोग को, और भी समझना चाहिए यह तरी क्यों से, तो please मेरे comment section में जाके comment करो, ठीक है? तब तक के लिए चलते हैं, bye, take care, मिलते हैं अगले वीडियो में.